तो है what's up guys, welcome back to the another video. So guys आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं एक Side Table का review जो वुड का है और डिलीवर्ड मुझे हो चुका है। मैंने ऑर्डर किया था इसको चार से पाँच दिन पहले और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह की पैकेजिंग के साथ में ये Side Table आता है। सो इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, इसका कंप्लीट रिव्यू करके दिखाऊंगा कि आपको इस Side Table को परचेस करना चाहिए या नहीं, क्या ये वैल्यू फॉर मनी डील होगी आपके लिए। सो सभी कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डिटेल में। सो गाइस सबसे पहले इस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करेंगे, उसके बाद में मैं आपको इस प्रोडक्ट का कंप्लीटली रिव्यू करके दिखाऊंगा कि क्या आपको इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करना चाहिए या नहीं। सो, सभी कुछ देखने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, तो कहीं पर भी स्किप नहीं करना है। So without wasting any more time let's get started. Okay so guys यहाँ पर आप देख सकते हैं जब ये प्रोडक्ट आपको रिसीव होगा तो कुछ इस तरह की पैकेजिंग के साथ में ये प्रोडक्ट आएगा और आपको कुछ इस तरह की पैकेजिंग इस प्रोडक्ट की देखने को मिलेगी। वेट की अगर बात करते हैं तो बहुत ज्यादा हैवी नहीं है और बहुत ज्यादा लाइट वेट नहीं है। तो चलिए जल्दी से इस बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये जो Side Table है वो कैसा हमें देखने को मिलता है। कंप्लीटली रिव्यू करेंगे इस वीडियो में, सो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में एंड तक। और इस प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज भी बताऊंगा, उसे भी मैं आपको इस वीडियो के बीच में, इस वीडियो के आगे बताऊंगा। सो वीडियो को आपको एंड तक जरूर देखना है, कहीं पर भी स्किप नहीं करना है। सो चलिए जल्दी से बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉक्स ओपन हो चुका है और जल्दी से निकाल लेते हैं प्रोडक्ट को। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पैकेजिंग है वो कुछ इस तरह की मिलती है। अब जल्दी से इस प्रोडक्ट को हम बाहर निकाल लेते हैं। So here is the product. इसकी जो पॉलीथीन है आप देख सकते हैं कि मुझे लग रहा है कि इसका जो कलर है वो थोड़ा सा निकल रहा है, जिसकी वजह से इसकी जो पॉलीथीन है वो पूरी तरह से खराब हो चुकी है। इसको रख देते हैं साइड में और प्रोडक्ट आ चुका है बाहर। और देख सकते हैं इस टेबल का टॉप जो यहाँ पर आपको कार्विंग वर्क देखने को मिलता है और कुछ इस तरह का डिजाइन मिलता है, फ्लोरल डिजाइन मिलता है जो देखने में काफी अच्छा और काफी अट्रैक्टिव लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको इसका बैक साइड कुछ इस तरह का देखने को मिलता है, जिसमें आप यहाँ पर इसके जो लेग्स हैं उसको जो है वो फिट कर सकते हैं। तो गाइस कुछ इस तरह से आपको रखना है और इजीली आपको फिट कर लेना है। सो गाइस ये फिट होने के बाद में आप इसको जब साइड में रखेंगे, बेड साइड या फिर आप कॉर्नर पर रखेंगे, तो इसका जो लुक है वो कैसा आता है वो भी मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। तो आप देख सकते हैं इसके लेग्स फिट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इसका लगने के बाद में कम्प्लीटली कुछ इस तरह का लुक आता है। तो गाइस चलिए मैं आपको इसको फ्लोर पर रखकर दिखाता हूं कि इसके ऊपर हम कुछ भी फ्लावर पॉट वगैरह कुछ भी रखते हैं तो इसका लुक कैसा आता है। उसके बाद में मैं आपको एक और Side Table सजेस्ट करूंगा, वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा जो मैंने कुछ टाइम पहले ऑर्डर किया था। सो गाइस वो भी देखने के लिए वीडियो को आपको एंड तक जरूर देखना है। तो चलिए सबसे पहले इसका वीडियो एंजॉय करते हैं, उसके बाद में देखेंगे जो दूसरा वाला Side Table है उसको भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए जल्दी से इसका जो वीडियो है वो देख लेते हैं। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला Side Table मैंने कुछ टाइम पहले ऑर्डर किया था और ये इंजीनियरिंग वुड का है। इसकी मटेरियल की बात करें तो इंजीनियरिंग वुड का ये टेबल है और ये जब आपको रिसीव होगा तो ये अलग-अलग पार्ट में होगा, तो इसको आपको अलग-अलग से असेंबल करना होगा। ये DIY side table है जिसे घर पर असेंबल करना होगा। तो गाइस इसके ऊपर कुछ रखने के बाद में किस तरह का लुक आता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और इसका कम्प्लीटली लुक आप देख सकते हैं कि ये जो है देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। ओके सो गाइस अब बात करते हैं फाइनल रिव्यू की कि क्या ये प्रोडक्ट वैल्यू फॉर मनी है। उससे पहले बात करते हैं इस प्रोडक्ट की प्राइसिंग की कि ये प्रोडक्ट आपको कहाँ से मिलेगा, किस प्राइस पर मिलेगा। सो गाइस ये दोनों ही साइड टेबल्स मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किए थे और इसकी प्राइस की अगर बात करें तो डिस्काउंट के अकॉर्डिंग इसकी जो प्राइस है वो वेरी करती रहती है, कभी थोड़ी कम थोड़ी ज़्यादा होती रहती है। लेकिन यहाँ पर एग्जैक्टली प्राइस की बात करें कि मैंने ये दोनों ही साइड टेबल्स किस प्राइस में ऑर्डर किया है तो मैं दोनों ही ऑर्डर्स का आपको स्क्रीनशॉट दे दूंगा। यहाँ पर अगर बात करते हैं जो सबसे पहले मैंने अनबॉक्सिंग करके दिखाया इस Side Table की, इसकी जो साइज है वो थोड़ी छोटी है, लगभग वन फीट से थोड़ी सी ज़्यादा होगी, लेकिन इसके जो ऊपर का टॉप है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और वीडियो के स्टार्टिंग में जैसे मैंने आपको बताया था कि इस टेबल के बारे में मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा, उससे पहले इसकी अगर प्राइस की बात करें तो गाइस ये मैंने फोर हंड्रेड रुपीज में ऑर्डर किया था। ऑर्डर का स्क्रीनशॉट आप यहाँ पर देख सकते हैं और इसकी जो प्राइसिंग है वो बिलो फाइव हंड्रेड रुपीज के अंदर ही रहती है। सो गाइस साइज को देखते हुए मैं ये प्रोडक्ट आपको सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि इसकी साइज जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्मॉल है, बहुत ही ज़्यादा टाइनी है। अगर आपको इसकी साइज मैटर नहीं करती है, अगर आपको इसका लुक अच्छा लगता है तो you can go for this product. Same product का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। सो गाइस इस टेबल के बारे में जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि इस टेबल पर यहां पर आप देख सकते हैं जो डिजाइन है, जो कार्विंग वर्क इस पे किया हुआ है। गाइस ये कार्विंग वर्क बहुत ही कॉस्टली होता है। मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, मैंने एक मिरर बनवाया था घर के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मिरर का जो मैंने कार्विंग वर्क करवाया था, दो बाई डेढ़ फीट का ये मिरर है।
इसका जो कार्विंग वर्क है वो उसके लिए मैंने बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली पे किया था, इसलिए ये जो कार्विंग वर्क है उसे देखते हुए इसकी जो प्राइस है वो बिल्कुल डिसेंट है, बहुत ज़्यादा नहीं है और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं है। अगर आपको इसकी साइज मैटर नहीं करती है तो आप ये प्रोडक्ट डेफिनेटली परचेस कर सकते हैं। जब बात करते हैं जो दूसरा वाला टेबल मैंने आपको दिखाया था इंजीनियरिंग वुड वाला, उस टेबल को मैंने Flipkart से ही ऑर्डर किया था। उसकी प्राइसिंग की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ऑर्डर का स्क्रीनशॉट यहाँ पर देख सकते हैं। इसको मैंने 900 के आसपास देख सकते हैं, 900 रुपीज़ के आसपास ऑर्डर किया था, जो बिलो थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में ये मुझे मिला है। और ये जब आपको डिलीवर्ड होगा तो ये DIY side table है जिसे आपको घर पर असेंबल करना होगा। इसको असेंबल करना बिल्कुल इजी है। अगर आप ये सेम प्रोडक्ट ऑर्डर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। और इसकी भी जो प्राइस है वो डिस्काउंट के अकॉर्डिंग थोड़ी कम थोड़ी ज़्यादा होती रहती है, तो यहाँ पर वन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास इसकी जो प्राइस है वो आपको देखने को मिल जाती है। तो गाइस अगर आप इस टेबल को ऑर्डर करते हैं और अगर आपको देखना है कि इसको आपको कैसे असेंबल करना है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपके लिए उस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। सो गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल पर आपको ऐसी ही रिव्यू वीडियोस जो है वो देखने को मिलती रहेगी। अगर आपको भी किसी ऑनलाइन प्रोडक्ट का रिव्यू देखना है तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा उस प्रोडक्ट के बारे में रिव्यू वीडियो देने की। तो गाइस यहाँ पर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। चैनल पर आपको कुछ इस तरह के प्रोडक्ट के रिव्यूज भी देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको वो देखना है तो आप चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। और आगे भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो गाइस यही सब कुछ था इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और आगे भी इसी तरह की इंटरेस्टिंग, इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले किसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.